नमस्कार दोस्तों, अमेजन का the great Indian festival का Diwali special सेल चल रहा है। सो इसी सेल पे दो ऐसे लैपटॉप हैं जो कि बहुत ही अच्छी डील के साथ मिल रहा है। एक है आसस की तरफ से Asus Vivo 15 एंड दूसरा है लेनोवो की तरफ से Lenovo IdeaPad Slim 3। ये जो दोनों लैपटॉप है वो आपको अंडर 60,000 में बहुत ही अच्छी डील के साथ मिल रहा है। सो बहुत सारे कंफ्यूजन है कि किसको खरीदे। अगर आप भी कंफ्यूज हो तो वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में इन दोनों लैपटॉप को अच्छी तरीके से कंपेयर करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि अंडर 60,000 में कौन सा लैपटॉप के साथ जाना आपको बिल्कुल सही रहेगा। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने से बगल में जो बेल आइकन है उसे जोर से दबा दीजिए। ओके, चलते हुए wasting any time, let's start the video. Hi, this is Dibyajyoti, you watching my channel dtechy. Let's start. पहले स्टार्ट करते हैं डिस्प्ले से। आसस लैपटॉप में आपको 15.6 इंच का एक WB anti glare display देखने को मिलता है, जहां पर आपको स्क्रीन रेजोल्यूशन मिल जाता है फुल एचडी की। यहां पर आपको 220 निट्स की स्क्रीन ब्राइटनेस एंड 60 हर्ट्ज की स्क्रीन रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। उसके साथ यहाँ पर आपको 45% एनटीएससी देखने को मिलता है। That means यहाँ पर आपको कलर एक्यूरेसी 100% नहीं मिलेगा। अगर आप फोटो एडिटिंग या फिर वीडियो एडिटिंग जैसे काम करते हो then आपके लिए डिस्प्ले अच्छा नहीं है। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको बेजल्स भी बहुत ही नैरो देखने को मिलता है। अगर हम लेनोवो लैपटॉप के बारे में बात करें, वहां पर आपको 15.6 इंच का एक आईपीएस एंटी ग्लेयर डिस्प्ले देखने को मिलता है, जहां पर आपको स्क्रीन रेजोल्यूशन मिल जाता है फुल एचडी की। यहां पर आपको 300 निट्स की स्क्रीन ब्राइटनेस एंड 60 हर्ट्ज की स्क्रीन रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। उसके साथ यहां पर आपको 45% एनटीएससी देखने को मिलता है। That means यहां पर भी आपको 100% कलर एक्यूरेसी देखने को नहीं मिलेगा। उसके अलावा यहां पर भी आपको बेजल्स बहुत ही नैरो देखने को मिलता है। तो यहां पर देखें तो लेनोवो लैपटॉप में आपको एक आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिलता है, बट आसस लैपटॉप में आपको एक WB display देखने को मिलता है, जो कि आईपीएस डिस्प्ले से इतना अच्छा नहीं होता। उसके अलावा आसस लैपटॉप में आपको ब्राइटनेस बहुत ही लो देखने को मिलता है, जो कि 220 नीट्स की। अगर हम लेनोवो लैपटॉप के बारे में बात करें, वहां पर आपको बहुत ही ब्राइटर डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि 300 नीट्स की। तो यहाँ पर आपको ब्राइटर इमेज भी देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल यहाँ पर डिस्प्ले के बारे में बात करें तो लेनोवो लैपटॉप में आपको बहुत ही बढ़िया डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि आपको आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिलता है, बट आसस लैपटॉप में आपको इतना अच्छा डिस्प्ले देखने को नहीं मिलता है। उसके अलावा यहाँ पर आपको ब्राइटनेस भी बहुत ही कम देखने को मिलता है। सो डिस्प्ले के मामले में no doubt Lenovo IdeaPad Slim 3 एक बेटर लैपटॉप है। डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में दोनों लैपटॉप आपको thin, light weight and very stylish design के साथ देखने को मिलता है। आसस लैपटॉप आपको प्लास्टिक बिल्ड डिजाइन के साथ देखने को मिलता है, जहां पर आपको प्लास्टिक भी यूज है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का प्लास्टिक यूज है। यहां पर आपको यूएससी मिलिट्री ग्रेड सर्टिफाइड देखने को मिलता है। That mean बहुत ही अच्छा क्वालिटी का प्लास्टिक यूज हुआ है। यहाँ पर जो वेट मिल जाता है 1.7 केजी की। अगर हम लेनोवो लैपटॉप के बारे में बात करें, यहाँ पर भी आपको प्लास्टिक बिल्ड डिजाइन के साथ देखने को मिलता है। यहाँ पर जो प्लास्टिक यूज हुआ है बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का प्लास्टिक यूज हुआ है।
क्योंकि यहाँ पर आपको मिलिट्री ग्रेड सर्टिफिकेट देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको वेट मिल जाता है 1.6 केजी की। तो यहाँ पर देखें तो दोनों लैपटॉप में आपको डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी बहुत ही बढ़िया देखने को मिलता है, पर लेनोवो लैपटॉप आपको थोड़ा कम वेट देखने को मिलता है जो कि 1.6 केजी की। सो इस लिहाज से डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के मामले में मेरे हिसाब से Lenovo IdeaPad Slim 3 एक बेटर लैपटॉप है। प्रोसेसर के बारे में आसस लैपटॉप में आपको Intel Core i7 का 12 जनरेशन प्रोसेसर देखने को मिलता है, जिसका वेरिएंट है 12700H, जिसमें आपको 14 कोर्स 20 थ्रेड्स देखने को मिलता है, जिसमें आपको 6 परफॉर्मेंस कोर एंड 8 एफिशिएंसी कोर देखने को मिलता है। अगर हम लेनोवो लैपटॉप के बारे में बात करें, वहां पर आपको Intel Core i7 का 13 जनरेशन प्रोसेसर देखने को मिलता है, जिसका वेरिएंट है 13620H, जिसमें आपको 10 कोर्स एंड 16 थ्रेड्स देखने को मिलता है, जिसमें आपको 6 परफॉर्मेंस कोर एंड 4 एफिशिएंसी कोर देखने को मिलता है। अगर आप इन दोनों प्रोसेसर के बारे में डिटेल में जानना चाहते हो तो मैं ऑलरेडी इसके ऊपर बहुत सारे वीडियो बना चुका हूं। अगर वो वीडियो मिस कर चुके हैं तो मैं कार्ड पे लिंक दे दूंगा, आप डायरेक्टली जाकर चेकआउट कर सकते हो और अपना आप डाउट आप क्लियर कर सकते हो। तो ओवरऑल यहाँ पर प्रोसेसर के बारे में बात करें तो ये जो दोनों प्रोसेसर है बहुत ही अच्छा है एंड बहुत ही पावरफुल है। इन दोनों प्रोसेसर के साथ आप बहुत ही ज़्यादा हेवी टास्क आप आराम से कर पाओगे। अगर आप इन दोनों प्रोसेसर के बारे में बात करें, जो Intel Core i7 12700H processor है वो थोड़ी बहुत बेटर प्रोसेसर है Intel Core i7 13620H processor से, वहां पर आपको थोड़ी बहुत बेटर परफॉर्मेंस मिलेगा। सो प्रोसेसर यहाँ पर आपको Asus Vivo 15 पे आपको थोड़ी बहुत बेटर देखने को मिल रहा है। सो प्रोसेसर के मामले में Asus Vivo 15 एक बेटर लैपटॉप है। जीपीयू के बारे में दोनों लैपटॉप में आपको डेडिकेटेड जीपीयू देखने को नहीं मिलता है। Asus लैपटॉप में आपको integrated Intel Iris Xe graphics देखने को मिलता है। अगर हम Lenovo laptop के बारे में बात करें, वहां पर भी आपको इंटीग्रेटेड Intel UHD graphics देखने को मिलता है, जो कि Intel Iris Xe graphics से बहुत थोड़ा बेटर है Intel UHD graphics से। तो यहाँ पर आपको बेटर परफॉर्मेंस मिलेगा, मतलब ग्राफिक परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको बेटर मिलेगा। सो जीपीयू के मामले में नो डाउट Asus Vivo 15 एक बेटर लैपटॉप है। रैम के बारे में Asus लैपटॉप में आपको सिक्सटीन जीबी का D D R four high frequency RAM देखने को मिलता है, जहां पर आपको फ्रीक्वेंसी मिलता है थ्री टू डबल जीरो मेगाहर्ट्ज़ की। आपको यहां पर एक्स्ट्रा स्लॉट नहीं मिलेगा रैम को एक्सपांड करने के लिए, बट यहां पर आप रैम को एक्सपांड कर पाओगे। उसी एग्जिस्टिंग एस एस डी को रिप्लेस करके आप अप टू ट्वेंटी फोर जीबी तक एक्सपांड कर पाओगे। अगर हम Lenovo laptop के बारे में बात करें, यहाँ पर आपको सिक्सटीन जीबी का L P D D R five high frequency RAM देखने को मिलता है, जहां पर आपको फ्रीक्वेंसी मिलता है फोर एट डबल जीरो मेगाहर्ट्ज़ की, बट यहाँ पर आपको रैम फिक्स्ड मिलेगा, आप फ्यूचर में रैम को अपग्रेड नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पर देखें तो Asus लैपटॉप में आपको रैम अपग्रेड करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बट Lenovo laptop में आपको अपग्रेड करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। बट Lenovo laptop में जो रैम मिलता है बहुत ही बेहतरीन रैम मिलता है, यहाँ पर आपको फ्रीक्वेंसी भी बहुत ही बढ़िया देखने को मिलता है, तो यहाँ पर आपको बेटर परफॉर्मेंस मिलेगा। अगर हम Asus laptop के बारे में बात करें, वो आपको पुराना डी डी आर फोर रैम देखने को मिलता है, जिसका फ्रीक्वेंसी लो देखने को मिलता है। सो मेरे हिसाब से इस टाइप के लैपटॉप में, मतलब इस कैटेगरी के लैपटॉप में sixteen G B RAM more than sufficient होता है।
ये सिक्सटीन जी रैम पे आप बहुत सारे काम अच्छे से कर पाओगे, आपको रैम अपग्रेड करने का ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा। तो ओवरऑल यहाँ पर रैम के बारे में बात करें तो Lenovo IdeaPad Slim 3 पे एक बेटर रैम देखने को मिलता है। सो रैम के मामले में no doubt Lenovo IdeaPad Slim 3 एक बेटर लैपटॉप है। स्टोरेज के बारे में दोनों लैपटॉप में आपको फाइव ट्वेल्व जीबी का P C I N V M E Gen four S S D देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही फास्ट होता है। आसस लैपटॉप में आपको एक्स्ट्रा स्लॉट नहीं मिलेगा स्टोरेज को एक्सपेंशन करने के लिए, बट यहाँ पर आप स्टोरेज को एक्सपेंशन कर सकते हो अप टू वन टीबी तक उसी एग्जिस्टिंग एस एस डी को रिप्लेस करके। अगर हम लेनोवो लैपटॉप के बारे में बात करें, वहाँ पर आपको एक्स्ट्रा स्लॉट मिल जाएगा, तो आप अप टू वन टीबी तक एक्सपांड कर पाओगे। तो यहाँ पर देखें तो दोनों लैपटॉप में आपको बहुत ही बढ़िया स्टोरेज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बट आसस लैपटॉप में आपको एक्स्ट्रा स्लॉट नहीं मिलता है, बट लेनोवो लैपटॉप में आपको एक्स्ट्रा स्लॉट मिल जाता है। सो इस लिहाज से स्टोरेज के मामले में Lenovo IdeaPad Slim 3 एक बेटर लैपटॉप है। बैटरी के बारे में आसस लैपटॉप में आपको 3 सेल की फोर्टी टू डब्ल्यू एच आर का बैटरी देखने को मिलता है, जहां पर आपको 65 वाट का पावर अडेप्टर देखने को मिल जाएगा। कंपनी का दावा कि यहां पर आपको 5 से 6 घंटे का बैटरी बैकअप मिलेगा। अगर हम लेनोवो लैपटॉप के बारे में बात करें, वहां पर आपको 3 सेल की फोर्टी सेवन डब्ल्यू एच आर का बैटरी देखने को मिलता है, जहां पर आपको 65 वाट का पावर अडेप्टर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर भी कंपनी का दावा कि आपको 5 से 6 घंटे का बैटरी बैकअप मिलेगा। दोनों लैपटॉप में आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो यहाँ पर बैटरी के बारे में बात करें तो दोनों लैपटॉप में आपको बैटरी एवरेज देखने को मिलता है। तो मेरे हिसाब से दोनों लैपटॉप में आपको बैटरी बैकअप हार्डली एवरेज यूजेस पे आपको 4 से 5 घंटे का मिलेगा। अगर आप हेवी यूजेस करते हो तो आपको मैक्सिमम 3 से 3.5 घंटे का बैटरी बैकअप मिलेगा। सो यहाँ पर दोनों लैपटॉप में बैटरी बैकअप आपको एवरेज सा देखने को मिलेगा। सो बैटरी के मामले में दोनों लैपटॉप एवरेज है। पोर्ट्स के बारे में दोनों लैपटॉप में आपको सारे तरह के पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं। आसस वीवो 15 पे आपको एक USB 2.0 टाइप ए पोर्ट देखने को मिलता है, इसमें आपको एक USB 3.2 Gen 1 type C port देखने को मिलता है, इसमें आपको दो USB 3.2 Gen 1 type A port देखने को मिलता है, इसमें आपको HDMI पोर्ट भी देखने को मिलता है। बट ये लैपटॉप में आपको SD कार्ड का स्लॉट या फिर RJ45 का पोर्ट देखने को नहीं मिलता है। अगर हम Lenovo IdeaPad Slim 3 के बारे में बात करें, वहां पर भी आपको दो USB 3.2 Gen 1 type A port देखने को मिलता है, इसमें आपको एक USB C 3.2 Gen 1 मतलब सी पोर्ट देखने को मिलता है, इसमें आपको एक HDMI पोर्ट देखने को मिलता है, इसमें आपको SD कार्ड का स्लॉट भी देखने को मिलता है, बट यहाँ पर आपको RJ45 का पोर्ट देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पर देखें तो दोनों लैपटॉप में आपको अच्छा पोर्ट्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, बट Lenovo IdeaPad Slim 3 पे आपको थोड़ा बेटर पोर्ट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, क्योंकि वहाँ पर आपको SD कार्ड का स्लॉट देखने को मिलता है। सो इस लिहाज से पोर्ट्स एंड कनेक्टिविटी के मामले में Lenovo IdeaPad Slim 3 एक बेटर लैपटॉप है। सॉफ्टवेयर के बारे में दोनों लैपटॉप में आपको Windows 11 home edition pre install देखने को मिल जाता है। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको MS Office Student 2021 version free देखने को मिलता है। तो सॉफ्टवेयर के मामले में दोनों लैपटॉप अच्छे हैं। कीबोर्ड के बारे में दोनों लैपटॉप में आपको फुल साइज चिकलेट कीबोर्ड देखने को मिलता है, जहां पर आपको बैकलिट का ऑप्शन देखने को मिलता है।
दोनों लैपटॉप में आपको बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड देखने को मिलता है। सो कीबोर्ड के मामले में दोनों लैपटॉप बहुत ही अच्छे हैं। वेबकैम के बारे में आसस लैपटॉप में आपको एच डी वेबकैम देखने को मिलता है, जहां पर आपको प्राइवेसी शटर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बट लेनोवो लैपटॉप के बारे में बात करें, वहां पर आपको फुल एच डी वेबकैम देखने को मिलता है, वहां पर भी आपको प्राइवेसी शटर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लेनोवो लैपटॉप में आपको एक बेहतरीन वेबकैम देखने को मिलता है जो कि फुल एच डी की, यहाँ पर आपको क्वालिटी भी अच्छा खासा देखने को मिलेगा। सो वेबकैम के मामले में no doubt Lenovo IdeaPad Slim 3 एक बेटर लैपटॉप है। फिंगरप्रिंट सेंसर के बारे में दोनों लैपटॉप में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। वायरलेस कनेक्टिविटी के बारे में आसस लैपटॉप में आपको वाईफाई 6 एंड ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट देखने को मिलता है, बट लेनोवो लैपटॉप में आपको वाईफाई 6 एंड ब्लूटूथ 5.2 का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो यहाँ पर देखें तो आसस लैपटॉप में आपको लेटेस्ट जनरेशन का ब्लूटूथ का सपोर्ट देखने को मिलता है। सो वायरलेस कनेक्टिविटी के मामले में asus Vivo 15 एक बेटर लैपटॉप है। स्पीकर्स के बारे में आसस लैपटॉप में आपको 2 वाट का दो स्टेरियो स्पीकर्स देखने को मिलता है, जिसका साउंड आउटपुट आपको ठीक ठाक सा देखने को मिल जाता है। अगर हम लेनोवो लैपटॉप के बारे में बात करें, वहां पर आपको 1.5 वाट का दो स्टेरियो स्पीकर्स देखने को मिलता है, जहां पर आपको डॉल्बी का सपोर्ट भी देखने को मिलता है। यहां पर भी आपको साउंड आउटपुट ठीक ठाक सा देखने को मिलता है। तो स्पीकर्स के मामले में दोनों लैपटॉप एबव एवरेज है। अब लास्ट में प्राइस के बारे में जान लेते हैं। asus Vivo 15 आपको अभी मिल जाएगा अमेजन पे 56,990 रुपये, बट कार्ड वगैरह डिस्काउंट लगा के वो आपको मिल जाएगा 51,990 रुपये, मतलब आपको 52,000 पे देखने को मिल जाएगा। अगर हम Lenovo IdeaPad Slim 3 के बारे में बात करें, वो भी मिल रहा है अमेजन पे 59,990 रुपये, बट कार्ड वगैरह डिस्काउंट लगा के वो आपको 56,990 रुपये, मतलब 57,000 पे देखने को मिल जाएगा। That mean जो आसस लैपटॉप है वो लेनोवो लैपटॉप से 4000 रुपीज सस्ता पड़ता है। सो नो डाउट प्राइस के मामले में Asus Vivo 15 clear winner है। तो ये रहा complete comparison between Asus Vivo 15 उसके साथ Lenovo IdeaPad Slim 3। अब जान लेते हैं दोनों लैपटॉप के प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। पहले जान लेते हैं asus Vivo 15 के प्रोज के बारे में। पहले तो यहाँ पर आपको बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक पावरफुल इंटीग्रेटेड जीपीयू देखने को मिलता है। उसके बाद आप यहाँ पर रैम को अपग्रेड कर सकते हो, एक जेन फोर एस एस डी देखने को मिलता है, एम एस ऑफिस फ्री देखने को मिलता है, बैकलिट कीबोर्ड देखने को मिलता है, प्राइवेसी शटर का ऑप्शन भी देखने को मिलता है and last latest generation Bluetooth भी देखने को मिलता है। अगर इस लैपटॉप के कॉन्स के बारे में बात करें, सबसे बड़ा कॉन्स यहाँ पर आपको डिस्प्ले बहुत ही एवरेज देखने को मिलता है। उसके अलावा यहाँ पर आपको ब्राइटनेस भी बहुत ही कम देखने को मिलता है जो कि है टू ट्वेंटी निट्स की। उसके अलावा यहाँ पर आपको जो रैम दिया गया है वो डी डी आर फोर वाला, यहाँ पर आपको फ्रीक्वेंसी कम देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा स्लॉट नहीं मिलता है स्टोरेज को एक्सपेंशन करने के लिए, एच डी वेबकैम देखने को मिलता है, स्पीकर्स एवरेज देखने को मिलता है एंड यहाँ पर आपको एवरेज बैटरी बैकअप भी देखने को मिलता है। अगर हम Lenovo IdeaPad Slim 3 के प्रोस के बारे में बात करें, यहाँ पर आपको बहुत ही बेहतरीन डिस्प्ले देखने को मिलता है जो कि आईपीएस डिस्प्ले।
उसके बाद यहाँ पर आपको बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलता है एंड लेटेस्ट जनरेशन वाला। उसके साथ यहाँ पर आपको हाई फ्रिक्वेंसी रैम भी देखने को मिलता है, जेन फोर एस एस डी देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा स्लॉट भी मिल जाता है स्टोरेज को एक्सपेंशन करने के लिए। एस डी कार्ड का स्लॉट भी देखने को मिलता है, बैकलिट कीबोर्ड देखने को मिलता है, फुल एच डी वेबकैम देखने को मिलता है, उसके साथ साथ एम एस ऑफिस फ्री देखने को मिलता है एंड लास्ट इसमें प्राइवेसी शटर का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। अगर इस लैपटॉप के कॉन्स के बारे में बात करें, सबसे बड़ा कॉन्स इसमें रैम फिक्स मिलता है, आप फ्यूचर में रैम को अपग्रेड नहीं कर पाओगे। दूसरा बड़ा कॉन्स, यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। तीसरा बड़ा कॉन्स, यहाँ पर आपको एवरेज बैटरी देखने को मिलता है। फोर्थ बड़ा कॉन्स, यहाँ पर आपको भी एवरेज स्पीकर देखने को मिलता है। तो ओवरऑल यहाँ पर कंक्लूजन के बारे में बात करें तो इन दोनों लैपटॉप के अंदर आपको कौन सा लैपटॉप के साथ जाना बिल्कुल सही रहेगा मेरे हिसाब से। अगर आपका बजट है सिक्सटी थाउजेंड, सिक्सटी थाउजेंड के अंदर अगर आपको बेहतरीन डिस्प्ले चाहिए, लेटेस्ट जनरेशन पावरफुल प्रोसेसर चाहिए, रैम भी अच्छा चाहिए एंड फुल एच डी वेबकैम भी चाहिए, देन आप Lenovo IdeaPad Slim 3 के साथ आप जरूर जा सकते हो। ये लैपटॉप में आपको अच्छा डिस्प्ले के साथ साथ अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा, बट आपको एक्स्ट्रा फोर थाउजेंड रुपीज़ देना भी पड़ेगा, जो कि जस्टिफाइड है। एक्स्ट्रा अगर आप फोर थाउजेंड रुपीज़ दे रहे हो, उससे बदले आपको एक अच्छा डिस्प्ले मिल रहा है, अच्छा रैम भी मिल रहा है, जो कि अच्छा है, मतलब जस्टिफाइड है। अगर हम Asus Vivo 15 के बारे में बात करें, वो भी कार्ड डिस्काउंट के बाद फिफ्टी टू थाउजेंड में मिल रहा है, जो कि बहुत ही सस्ते में मिल रहा है। बट इसमें कॉस्ट कटिंग किया गया है क्योंकि इसमें आपको डिस्प्ले बहुत ही एवरेज देखने को मिलता है, उसके साथ साथ ब्राइटनेस 220 नीट्स का दिया गया है, जो कि बहुत ही एवरेज है। उसके अलावा यहाँ पर आपको वही पुराना डी डी आर फोर रैम देखने को मिलता है, जिसका फ्रीक्वेंसी लो देखने को मिलता है। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको एच डी वेबकैम भी देखने को मिलता है। सो Asus Vivo 15 का प्राइस तो कम है, बट यहाँ पर आपको उस हिसाब से आपको बहुत सारा कॉस्ट कटिंग भी किया गया है, जैसे कि डिस्प्ले में, रैम में एंड वेबकैम पे। तो मोटा मोटी बात करें तो अगर आप फोर थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा दे सकते हो अच्छा डिस्प्ले के लिए, अच्छा रैम के लिए, अच्छा वेबकैम के लिए, देन आप बेफिक्र होकर Lenovo IdeaPad Slim 3 के साथ आप जा सकते हो। अगर आपका बजट बहुत ही इशू है, आप मतलब इसी डिस्प्ले के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो, देन Asus Vivo 15 एक बेहतरीन लैपटॉप है, इसमें आपको परफॉर्मेंस भी बहुत ही तगड़ा देखने को मिलेगा। तो ये रहा मेरा ओपिनियन, आपको क्या लगता है मेरा ओपिनियन के बारे में आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन पे बता सकते हो। अगर आपको किसी के बारे में डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन पे पूछ सकते हो या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, मैं आपको जरूर से रिप्लाई दे दूंगा। और हाँ, आप कौन सा लैपटॉप के लिए इंटरेस्टेड हो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन पे जरूर बता सकते हो। इन दोनों लैपटॉप का डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, काइंडली उसी लिंक से परचेज करिए और मुझे सपोर्ट करिए। तो चलते हैं वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ बगल में जो बेल आइकन है उसे जरूर दबा देना, क्योंकि फ्यूचर में अगर कुछ अपडेट आता तो आपके पास जरूर नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो चलते हैं, थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।